हम तेह तक जाएं अगर कुछ हो जाता तो पुरे देश में आग लगती और पंजाब के किसान भाई सारे चन्नी जी को वोड देते पंजाब में सिरकार देश में आग ये है गंदीर राजनिती हिंदो तान की जो पहले चुराच्वी के दंगो में हमने देख अल इंडिया अं आतंकवाद का दंश ज्हेला है और बिट्टा साब ये जानते हैं कि आतंकवाद किस तरह से अपने पैर पंजाब में पसार चुका है सर सिख फॉर जस्टिस की एक और धमकी बिट्टा साब इस बार 26 जन्वरी को लेकर और राजी सरकारे अभी भी गंभीर नहीं है देखो आपने बड़ा अच्छा इशू पकड़ा बहुत अच्छा और स्रेंस्ट्रिप और बड़ा सीरियर आप एक काम करें यह जो पन्नू पुन्नू टोनू पूनी है ना यह मेरे नाम से गवराता है पिंद्रा घृत को इसने कहा था कि हमाचल के अंदर त्रंगा जंड़ा नहीं लेराने देंगे ची मनिस्ट्रा मंतरी लेराए का पंबो को से उड़ा दिया जा जाएगा इसकी आची की तैसी वहाँ जाके चैलेंज किया था तेरा बाप वहाँ आके तरंगा जंडा लहराएगा मंत्री अपना लहराएं मैं लहराओंगा पहली अगर गोली जा बम चला बिट्टा का सीना पार करके फिर कहीं जाएगा एक गुंडे और इस बदमाज को मैं ची तरह जानता हूँ और मेरी आप से रिक्वेस्ट है इसका प्रोग्रम कीजिए गोस्वामी जी ने कई बार इनके चले चाटे मिलाए हैं इनको चोड़िये तारों में अगर आ जाए इसको कहरो तुम्हारा बाप बिट्टा सामने आएगा नहीं यह डर्पोक आदमिया दूर बैठके दमकिया देता है दूसरी बात हम चुरक्षा इशू को समझे और जैने चोड़ निकाले हम सब में से बैठे कौन किस भाषा का परजोग करता है और देश की फिकर किसको है देश के प्राइम मिनिस्टर की चुरक्षा किसको है इंद्रा गांधी खोई राजीव गांधी खोया सरदार बेंसिंग पंजाब का चीम मिनिस्टर कोया और चौदा हमलों से इन खालस्तानियों से मैं बच के इस बोनस की जंदगी पे आपके सामने जंदा बैठा हूं इस वक्त क्या चाहिए था अल पुलिटिकल पार्टी जब इंद्रा गांधी शाहीद हुई राजीव गांधी शा पाप्त करो और पंजाब के अंदर कांग्रेस बीजेपी और एसस पीएम सीपी आई अकाली दालकर कुछ रिसा जब एक मंच पे कहा हमें कुर्थी नहीं चाहिए हमें सता नहीं चाहिए हमें बेहनों के सौहा गुजड़ते हुए नहीं देखने हैं हमें बच्चों को यतीम से अलग नहीं देखना है हमें अखंड वारत और कालस्तान नहीं चाहिए एक साल में एक चलाई सो चलाई समाप्त कर दिया अतंकवाद पर इस तर्फ जाना हुगा ये अतंकवाद की नी रखने वारे कौन थे बिंडरा वाले को हरमंदर सामें गुषेड़ने वारे कौन थे हजारों हथ्यार अंदर कैसे चले गए छत्ती हजार बेगुनाहों का कतलियाम कैसे हुआ उननी सदार हिंदू बाई शहीद हुए क्यूराची के दंगे हुए और इंद्रा गांधी शहीद हुई क्या उसके बाद ये रिजल्ट निकाला गया कि इसकी जड़ और नी रखने वाले हम राजनितिक लोग थे हम राजनितिक लोग थे, हम जम्मेदार थे, हमारी गलत फैसलों से, सदा कुर्सी का राज हमारा रहेगा, अकाली दल बीजे पी आल पार्टी खतम, हमारा रहेगा क्योंकि बिंडरावला हमारा है, क्या हुआ, अब ची मनिस्टर चला गया, हम मरते मरते बज़ गये, अब अगला निशाना, सिद्धू बॉर्डर पे कहा था ना, पहले इंदरा गांधी शहीद की, अब नरिंदर मोती की बारी, बिट्टा साब, नहीं एक बात मेरी क्लियर को, एक सिद्धू बिट्टा साब, पहले, देखो मैं एक चीज, बेंजी बताओं, ये है बड़ा सीरियस मामला, इसको सीरियस हम ले नी रहे, हम चैनलों के अंदर पता क्या कहते हैं, कई देखे मैंने, कि रास्टर पती जी, पी हम रोने चलेगे, मैं अपने देश में चुरक्षत नहीं हूँ, बड़े अच्छे परवक्ता, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, और चन्नी जी, इतना सीक्रेट मामला, प्रिंका गांदी जी से बात नहीं करनी चाहिए थी, ये सीक्रेट है, और कल को, ये अनारी मुखमं प्रिंतरी उनको मुसीबत में डालना है सबको, ये इनक्वारी होगी, ये पी-म का मामला, दो-दो-पी-म खोए हमने, अगर इनक्वारी सही तरीके से ना हुई, अगर इंसाफ सही ना मिला, आने वाले वक्त के अंदर कोई भी इस लबेट में आ सकता है, और दुनिया के अ सेफ नहीं हैं, और वो नरिंदर मोधी, बीजेपी छोड़ो, कॉंग्रेट छोड़ो, बाकी पार्टी छोड़ो, वो वो नरिंदर मोधी, मोधी जिन्नों ने 370 दारा हटाई, 70 साल की कैंसर की बिमारी को खाड़ करके फेक दिया, पाकिस्तान, ISI, लक्षरे तोबा, थर-थ पार कामता है, सपने में नाम लेता है, मोधी, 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 आ गया, मोधी जे दाउद इबराहिम, कभी आपने अपने चैनल के अंदर, पिछले पांच साल में दाउद इबराहिम की स्टोरी तुनाई, उच्छे पहले डेरी, चैनल के जलिए ड्राया जाता था, दाउद आ गया, दाउद आ गया, अब दाउद उसका परवार अपनी जान को बचाता है, उस मोधी जी को हिंदोस्तान की दर्थी पे, पाकिस्तान में खत्रा नहीं, जिंदा वापस आते हैं, सौदी अरब, डुबई, स्वागत होता है, जहां पता है, मोधी वापस नहीं आएगा, मुस्लिम कंट्रियों ने खूब सुआगत किया, अपने देश के अंदर, पंजाब के अंदर, जहां च्छमा मांगी, गुर्णानक देवजी दे, धनम दिन के ओपर का चुराची के दंगे के ओपर किसी ने च्छमा मांगी, क्या छती हजार बेगुनाहों का कतले आम हुआ, उन्नी सदार हिंदू भाई शहीद हुए, क्या हमारी गलतियों से हुआ हमने च्छमा मांगी, नहीं मांगी, अतंकवाद हमारी गलती च्छमा नहीं मांगी, उस पर्धान मंत्री ने परना बांद के गुरु नानक देव जी को याद करते मर्यादा को ले करके कहा, किसान बा आपस आपको दे दूँआ मुझे छमा करना इन बदमाचों की ऐसी की तैसी पन्नू की खानस्तानी की तेरी ऐसी की तैसी पन्नू आज चैनल पर देख रहा मेरे सामने क्या पन्नू तुम्हें बताना चाहता हूं सरीरों पर बंब खाएं तुम्हारे लोगों के मुझे मार के प्रोड जर्मनी अमेर्का यूके में बागे थे ना मैं फिर कहना चाहता हूं पनू ना खानस्तान बना था ना बनने देंगे ना कभी बनेगा बनेगा तो गंदी हनेरी की तरह बिट्टे की लाचों पर गुदर जाएगा पनू तेरी आथी की तैसी गुंडे दूर रहके कु बिट्टा जी मैं आपसे एक और बुजारिश करूगी आपकी बात से सहमत हुँ इतिफाक रखती हुई एक बात सुनिये बिट्टा जी में शाजिया बोल रही हूँ मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी आप चुरौती दीजिए इस वक्त आप इनसे बोलिए इनकी हिम्मत है यह हरकते करें वहाँ पे कैनडा में यूके में करके दिखाएं करके दिखाएं यूके में यूएसे में और कैनडा में और देखिए इनकी क्या धुलाई कर पड़ाई होती है करके दिखाएं यह जल्दी हिंदोस्तान में आने वाला अभी अभी नुद्याना में इन्होंने ब्लास्त किया पन्नू के लोगों ने पहली बार हुआ तीन दिन के अंदर मोदी जी ने फॉरण मनिस्टी जितने चुटी पैसे सब बुला लिए जर्मन और बंबे अगर को ब्लास्ट हो गया जर्मनी सरकार तुम जिम्मेदार होगे तीन दिन में तीन दिन में पखड़ा पन्नूतु आने वाला कनूनी तरीके से यह बचेगा नहीं यह आज का हिंदोस्तान है जिसका परदान मंत्री निरंदर मोदी और सिमाउं की रक्षा करना जानता है बटा साब मुझे ज़रा बता दीजिए आप पर हमला हुआ आप पर गोलिया चलाई गई तो क्या वहां के लोग आपके खिलाफ थे देखो जी चौदा बार हमले तीन बार बड़े बम और कई सो बार हमले जो रेकॉर्ड में ही नहीं किसी का रिमोट नहीं चला रस्ता बदला गया नहीं राजीव गांदी की शहादित कहा हुई ताामिल नाडू ने हमदा अंकि उनका ची में मनिस्टर किस के साथ था वो तामिल के अतंक-वाधियों के साथ करना न दी सरकार उनकी उनकी पहले शुरक्षा हटाई फिर तामिल नाडू में चनाउट लन ने गए पता था रजीव गंदी की आदि Geral ऐ है, और उगरा न मानना मेरी प्रिंका गंदी बहन उना तंकवादी नलीनी को मिलने चलिगी भेन जी आपने मेरे पिता जी को क्यों शहीद किया था अब भी आखरी साथ तक राजीव गांदी के हथ्यारों को फांसी को दे करके रहूंगा जिस तरीके से शहीद परवारों को लेके फांसी खिचवाई थी अफदल की इन्होंने कंप्रोमाइज कर लिया बताएं मैं किसी से बैस नहीं करता क्या नरिंदर मोधी बीजेपी का है तो हम क्या करें हिंदोस्तान का परदान मंत्री है अगर राजीव गांदी का पुलिटिकल मडर था पुलिटिकल लोगों ने मिलके शुरक्षा कमजोर की थी तब राजीव गांदी शहीद हुए आज भ क्यों कई चीज़ें पाकिस्तान की शुरक्षा रेंज में कभी भी हमला हो सकता है गंगा नगर 70 किलो मीटर वागा बार्डर पास दस किलो मीटर में उसको गेर करके चारों तरफ गेर दिया, गोलियों से नहीं कभी आदमी मरता, हम गोलियों से थोड़ा मरें, ऐसी गोली कोई नहीं मरी, जो बिटे का सीना पार करके चले जाए, सौ सो किलो आडियंस गाडियों में फिट कर दिया, कितनी गाडियां थी, अगर वो ही गाड़ी, रस्ते में होती तो ये बचारे कमांडों भी उड़ जाते और आज नरंदर मोदी जी भी जिंदा ना होते चुरक्षा की बात करें राजनिती की बात मत करें अगर नरंदर मोदी जी की शहादत हो जाती बगवान मेर करें हमारी उमर भी लग जाए तो पूरे देश में दंगे होते पूरे देश में दंगे ना किसी मेरे कांगर्स भाई को को छोड़ता और सिख भाई पहले इन खालस्तानियों की गलतियों से पूरे हिंदोस्तान के इन्होंने गर उजार दिये खालस्तानियों ने क्या किसी ने निशाफ डिलाए उन सिक समाज के लोगों को नरिंदर बोधी ने डिलाए क्या किसी ने डिलाए हम तेहं तक जाएए अगर कुछ हो जाता तो पुरे देश में आग लगती और पंजाब के किसाँबाई सारे चन्नी जी को वूड देते पंजाम में सिरकार देश में आग ये हैं गंदी राजनीती हिंदो तान की जो पहले चुराच्वी के दंगों में हमने देखी मैं हर चीज का गवा हूँ मैं पुलिटिकल टेरिजम का मरा हुआ हूँ मैं बंबो गोलियों से नहीं हारा बेन जी मैं मौत से नहीं हारा मेरी दोस्त है मैं हारा हूँ कांग्रेस से नहीं हारा मैं कांग्रेस के नताओं के पुलिटिकल टेरिजम से हारा हूँ यह किस लेबल तक चले जाते है पता चल गया ना पंजाब में जो मेरे साथ हुआ वही उनके साथ हुआ अरे हम गलती मान ले नरंदर मोदी जी ने गलती मानी मानी तो हम लोगों के सामने ना माने अब हमें चाहिए वोट पंजाब में किसानों की अगर नरंदर मोदी जी चले जाए पका वोट बेंक नहीं गए तो अब हमने देखो जी नरंदर मोदी जी को रोक दिया वोट हमें द देश चल जाए शिक समाज का दुनिया में देश में नुक्सान हो जाए आग लग जाए हमें लेना देना नहीं है हमें तो सरकार चाहिए बिटा साब मैं पहले तो किशोरी जी की बात का सही ज्वात दूगा और गुरू गुबिन सिंग महराज की कसम खाके हनुमान जी की कसम का हूँगा हम जब भी बॉंबे में गए और अंगाबाद नहीं अमरावती नहीं हर जगा नासिक नहीं हर जगा पर शुरक्षा मुकमल है अभी मैं तीन महीने पहले बॉंबे में गया डिली से सियाइसेप्स मुझे छोड़के चलेगी अकेला छोड़ दिया अभी हाई जाई नहीं बूलत पुरूफगाडियां खतम एकनॉमिक स्टेट चबी 11 की गटना हो चुकी हजारों चिठियां सेंटर गौर्मिंट स्टेट गौर्मिंट पंजाम में डाल चुकी कि बिट्टे को खत्रा है मार देंगे और जिसने मेरे पे हमला किया था बॉंबे में पुल का पहले ठीक थी जैसे किया पुलिटिकल टेरिजम मेरी शुरुक्षा तैस्ट चिनाज कर दी सिर्फ वो जवान जो दिली से होमनिस्टी से गए